Hello friends, good morning to all of you. आज है चौदह मार्च 2020 और आज के सारे टॉप ACCORRENT AFFAIRS हम लोग देखने वाले हैं। साथ ही साथ इससे जुड़े हुए 100 से 150 अलग से GS के फैक्ट्स देखेंगे और मैप के साथ रिवीजन करेंगे ताकि एग्जाम में एक भी क्वेश्चन आपका ना छूटे। और जितने GS के फैक्ट्स मैं रिवीजन कराता हूँ उसमें लगभग आपके दो से तीन घंटे निकल जाएंगे, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि सारे क्वेश्चन ACCORRENT AFFAIRS के इंपॉर्टेंट हैं और GS के फैक्ट्स भी बार-बार क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, तो आपको देखना अच्छा रहेगा। और इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप या WhatsApp group कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। व्हाट्सएप और का लिंक और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। फर्स्ट क्वेश्चन है, who is elected as the world golf hall of fame? 2021 के world golf hall of fame में किसे शामिल किया गया है? ऑप्शन ए सचिन तेंदुलकर, दो टाइगर वुड्स, तीन रोजर फेडरर और चार एलिस्टर कुक। तो इसका राइट आंसर होगा टाइगर वुड्स। टाइगर वुड्स कहाँ के हैं? तो ये हैं यूएस के और ये प्रोफेशनल गोल्फर है। तो आपको ये पता होना चाहिए, बहुत सारे एग्जाम में ये भी पूछता है कि टाइगर वुड्स कहाँ से है। और इन्हें अभी हाल ही में प्रेसिडेंशियल फ्रीडम अवार्ड का मेडल दिया गया है। यूएस का प्रेसिडेंशियल फ्रीडम अवार्ड जो है यूएस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, उसे दिया गया किसे? टाइगर वुड्स को। तो ये आपको याद होना चाहिए। सचिन तेंदुलकर को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है और Sachin Tendulkar ICC hall of fame में शामिल होने वाले छठे भारतीय हैं। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है, छठे और सचिन तेंदुलकर। रोजर फेडरर के बारे में आपको क्या याद आता है? रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड के हैं और स्विट्जरलैंड की सरकार ने इनके नाम पे 20 फ्रैंक का सिक्का जारी किया था इनके सम्मान में। तो ये एक बहुत बड़ी बात होती है, तो ये आपको ये याद रखना है। ये टेब-, अ, लॉन टेनिस खिलाड़ी हैं। एलिस्टर कुक के बारे में आपको क्या याद आता है? इंग्लैंड के द्वारा इसे नाइटहुड की उपाधि दी गई है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट और वीवीआई हैं, तो आपको याद रखनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, who unfurled Tiranga on Mount Kosciuszko with record? Mount Kosciuszko पर किस भारतीय ने तिरंगा फहरा कर रिकॉर्ड बना दिया है? तो सबसे पहले देखिए माउंट कोसिको है क्या। माउंट कोसिको जो है ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी क्या है? यह है माउंट कोसिको। अब इस पे जिन्होंने झंडा फहराया उनका नाम देख लेते हैं। ऑप्शन ए भावना देवरिया, काम्या कार्तिकेयन, अर्पणा कुमार, अरुणिमा सिन्हा। तो ये जो है ये किया है रिकॉर्ड कायम किया है भावना देवरिया ने। और ये जो है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि वर्ल्ड रिकॉर्ड दूसरे कंटिनेंट में जाके बनाना ये बहुत ही मुश्किल काम होता है। काम्या कार्तिकेयन से आप क्या आप समझते हैं? तो ये जो अमेरिका का सबसे ऊंचा पर्वत श्रेणी है वहाँ पे इन्होंने झंडा फहरा के वर्ल्ड रिकॉर्ड अभी हाल में बनाया था। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट फैक्ट क्या है, अर्पणा कुमार, ये देश की पहली आईपीएस ऑफिसर हैं जिन्होंने वर्ल्ड के सबसे हाईएस्ट जो जितने भी पर्वत श्रेणी है सबको सब पे चढ़ाई कर ली है और साथ ही साथ माउंट एवरेस्ट पे भी इन्होंने फतह हासिल कर ली है। तो ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी फैक्ट है। नेक्स्ट है अरुणिमा सिन्हा। तो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाली ये पहली विकलांग महिला हैं। ठीक है, दिव्यांग महिला पहली कौन है? अरुणिमा सिन्हा। तो माउंट एवरेस्ट पे जिन्होंने भी चढ़ाई की उससे रिलेटेड सवाल पूछे जाते हैं, तो आपको ये याद रखना चाहिए। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया के स्पेशल फैक्ट्स की। तो ऑस्ट्रेलिया के जो फैक्ट्स हैं, सबसे पहले जो ज़रूरी चीज़ पूछी जाती है ऑस्ट्रेलिया से, वो ये पूछी जाती है कि कालगुर्डी, ध्यान से इस वर्ड को सुनिए, और कुलगार्डी, कालगुर्डी और कुलगार्डी, कुलगार्डी और कालगुर्ली, ये दोनों जो है सोने की खान है और ये कहाँ पाई जाती हैं? तो ये दोनों जो है सोने की गोल्ड माइंस जो हैं ये ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती हैं। ऑस्ट्रेलिया की जो है एक लेक ईरी पूछी जाती है, लेक ईरी, ईरी के स्पेलिंग होते हैं ई वाई आर ई, ये भी ऑस्ट्रेलिया की जो है वो सबसे लोवेस्ट पॉइंट है। आपको पता है माउंट कोसिको जो है, कोसिको ये तो हो गया सबसे हाईएस्ट पॉइंट, लेक ईरी जो है ये सबसे लोएस्ट पॉइंट है। एक सबसे इंपॉर्टेंट जो सवाल पूछा गया है आपके एग्जाम्स में, ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ स्थित है? तो ग्रेट बैरियर रीफ याद करिएगा, ग्रेट बैरियर रीफ अगर मैं इंग्लिश या हिंदी में दोनों में एक ही तरीके से लिखा जाएगा, ये है ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, तो आपको ये दोनों फैक्ट याद रखने हैं और आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी पता है आपको कहाँ है और इसका डॉलर जो है ऑस्ट्रेलियन डॉलर वो करेंसी है। साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया को कंटिनेंटल मतलब कंटिनेंटल आइलैंड कहते हैं। साथ ही साथ ये एक ऐसा देश है जो कि पूरे कंटिनेंट में फैला हुआ है, तो ये आपको याद रखना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी और वो पूछा जाता है। अगर आपको इससे और रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैं मैप जो पिछले बार मैप में पढ़ाया हूँ उसमें आप जाके देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्ल्ड स्लीप डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए चार मार्च, तीन मार्च, एक मार्च और तेरह मार्च। तो जो है वर्ल्ड स्लीप डे मनाया गया तेरह मार्च को। आपको पता ही है कि वर्ल्ड स्लीप डे तेरह मार्च को क्यों मनाया गया? क्योंकि स्लीपिंग के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए। आज के इस ज़माने में लोग बहुत कम सोते हैं, जिससे उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब रहती है और हेल्थ प्रॉब्लम इशू होने लगते हैं, इसलिए वर्ल्ड स्लीप डे ऑर्गेनाइज किया गया है। अब जो है ये तीन मार्च के बारे में आपको पता है, world world wild life day मनाया जाता है तीन मार्च को। साथ ही साथ जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे कब मनाया जाता है? तो ये एक मार्च को जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे मनाया जाता है। और चार मार्च को क्या मनाया जाता है? तो world no no national safety day, सुरक्षा दिवस मनाया जाता है चार मार्च को, ठीक है। इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन है उनके लिए मनाया जाता है। तीन मार्च को world wild life day, zero discrimination day एक मार्च को। आठ मार्च को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च को, ठीक है। और इस तेरह फरवरी को नेशनल वीमेंस डे मनाते हैं। तो दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय तो सबको याद होता है लेकिन एग्जाम में नेशनल पूछ दिया जाता है। नेक्स्ट जो है, who is the brand ambassador of IDFC bank? तो आईडीएफसी बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? Option A Amitabh Bachchan, Rohit Sharma, Priyanka Chopra, Deepika Padukone. तो ये जो है आईडीएफसी के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन इसके साथ साथ दरवाज़ा बंद अभियान के भी ब्रांड एम्बेसडर हैं, ठीक है, आपको ये याद होना चाहिए। जीएसटी के भी ब्रांड एम्बेसडर हैं, ठीक है। तो दोनों फैक्ट्स आपको ध्यान रखने हैं। अब बात करते हैं प्रियंका चोपड़ा और दीपिका पादुकोण। प्रियंका चोपड़ा को यूनेस्को का ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड जो है वो मिल चुका है और दीपिका पादुकोण जो हैं इन्हें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया और ये रिसेंट में किया गया है, इसलिए आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यूनेस्को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जिसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड डावोस में, उसी के द्वारा मेंटल हेल्थ पे अवेयरनेस, मेंटल, मेंटल हेल्थ पर अवेयरनेस प्रोग्राम के लिए इन्हें यह अवार्ड दिया गया है, ठीक है। और आज जो है मंथली CARRENT AFFAIRS की पार्ट टू, आपको जैसा कि पता है हम लोग दो पार्ट में मंथली CARRENT AFFAIRS को पढ़ते हैं, लगभग तीस से पैंतीस मिनट का वीडियो होता है और उस CARRENT AFFAIRS में हम लोग सारी जो CARRENT AFFAIRS अभी तक के पढ़े होते हैं उसको रिवीजन करते हैं। उससे आपका टाइम बचता है। अगर आप खुद लिख के और वो CARRENT AFFAIRS revise करोगे तो एटलीस्ट तीन से चार घंटे जाएंगे, लेकिन अगर आपके पास PDF है तो आप रिवीजन ऐसे भी कर लेते हो और वहाँ बस उस वीडियो को लास्ट तक देख लोगे तो आपके रिवीजन ऑटोमेटिक हो जाएंगे। आपको पता ही है कि CARRENT AFFAIRS के लगभग सात से दस क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं हर जगह, तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और देखने के साथ अपने रिव्यू भी दीजिएगा, ठीक है। तो शाम के पाँच बजे तक वो वीडियो आ जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स में इंडिया की क्या रैंक है? ऑप्शन एक इक्यावन, छियालीस, अस्सी और लास्ट जो है एक सौ चालीस। तो इस इंडेक्स में इंडिया की रैंक है 46 और इसको टॉप किसने किया है? तो इसको टॉप किया है स्विट्ज़रलैंड ने। अब बाकी के इंडेक्स भी हम लोग देख लेते हैं, काफ़ी दिन हो गए इंडेक्स को रिवीजन किए हुए। डेमोक्रेसी इंडेक्स में इंडिया की रैंक है 51, ठीक है। और इस डेमोक्रेसी इंडेक्स को टॉप किसने किया था? इस डेमोक्रेसी इंडेक्स को टॉप किया था नॉर्वे ने। आपको पता ही है human development index, human development index भी जारी हुआ था, इसमें इंडिया की रैंक थी 129 और ये दो साल पे जारी होता है, जारी होता है यूएनडीपी के द्वारा और इसमें भी टॉप किया था नॉर्वे। नॉर्वे की राजधानी है ओस्लो और क्रोना वहाँ की करेंसी, ठीक है। अब बात करते हैं अस्सी, अस्सी रैंक था करप्शन इंडेक्स में, करप्शन इंडेक्स में इंडिया का रैंक था 80 और इस करप्शन इंडेक्स को कौन जारी करता है? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट जो फैक्ट है 140, 140 इंडिया की हैप्पीनेस इंडेक्स में रैंक जो थी वो थी 140। इंडिया की हंगर इंडेक्स में जो रैंक थी वो थी 102। तो ये सारे इंडेक्स पे हम लोग बहुत ही जल्द एक बेहतरीन वीडियो लाने वाले हैं, वो वीडियो आपको बहुत ही काम आने वाला है। एक क्वेश्चन तो पूछ ही दिया जाता है।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, इस वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दें और दोस्तों के साथ इस वीडियो को सब्स-, शेयर भी करिए आप लोग। और इस चैनल पर अगर पहली बार आप विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दो, लेकिन वीडियो को लाइक करके फिर आप लोग आगे बढ़ें, कि आप लोग लाइक बहुत क-, कंजूसी से करते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, where will be the where will be organise international yoga day main event. International yoga दिवस का मुख्य कार्यक्रम किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो ऑप्शन है लेह, लद्दाख, भुवनेश्वर, गुवाहाटी। तो ये जो है इसका आयोजन किया जाएगा लेह में, ठीक है। सबसे ज़बरदस्त बात ये है कि लेह और लद्दाख जो है, जम्मू एंड कश्मीर, लेह एंड लद्दाख, ये जो है 31 अक्टूबर 2019 को अलग हुआ था, तो ये डेट जरूर याद रखिएगा। इसे नेशनल एकता दिवस के रूप में मनाते हैं। और किस महापुरुष के जन्म दिवस पे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्म दिवस के शुभ अवसर पे। लद्दाख में ही इस बार आइस हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था, इसे लद्दाख ने जीत भी लिया, इंडियन आर्मी टीम ने जीती थी, ठीक है। अब बात करते हैं भुवनेश्वर में। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन कहाँ हुआ था? तो भुवनेश्वर में। खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन कहाँ हुआ था? गुवाहाटी में। और एक और चीज़ आपको बता दें, खेलो इंडिया विंटर गेम्स का पहली बार आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये किया जाएगा लद्दाख में। तो इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके रिवीजन हो जाते हैं, इससे बेटर तो कुछ ही नहीं है। अब आते हैं जम्मू कश्मीर और लेह लद्दाख का मैप देख लेते हैं ताकि आपका बेटर रिवीजन हो जाए। ये रहा जम्मू और ये रहा कश्मीर। मैंने बताया भारत की सबसे फ्रेश वाटर लेक जो कौन है वो है वुलर लेक। वो कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में। जम्मू एंड कश्मीर से ही सिंधु नदी भारत में एंटर करती है। और नदियों पे एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो पड़ा हुआ है, आप ज्योग्राफी के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो सारी नदियों पे वीडियो बनाया है हमने, विथ मैप आपको पढ़ाया है, जहाँ से आपको याद करने में बहुत ही आसानी होगी और बहुत ही कंसेप्चुअल क्लैरिटी के साथ, ठीक है। तो ये जो है लेह लद्दाख, आपको सिंधु नदी जो है जम्मू कश्मीर से होकर बहती है और पंजाब में सतलज, ब्यास, रावी, चेनाब इन सब नदियों से मिलती है, इसलिए उसे पंजाब कहते हैं, पांच नदियों की भूमि। तो सिंधु नदी कहाँ से निकलती है, इस सब पे एक डिटेल वीडियो पड़ा हुआ है। अब बात करते हैं जम्मू कश्मीर में जो नेशनल पार्क्स हैं और जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं। तो जो हेमिस हाई नेशनल पार्क मैंने बताया था, हेमिस हाई नेशनल पार्क ये कहाँ है? तो जम्मू एंड कश्मीर में है। किश्तवाड़ नेशनल पार्क कहाँ है? तो ये भी जम्मू एंड कश्मीर में है, ठीक है। सलीम अली नेशनल पार्क कहाँ है? तो ये जम्मू कश्मीर में है। लेकिन सलीम अली बर्ड सेंचुरी कहाँ है? तो ये बर्ड सेंचुरी कहीं और है। अगर आपको पता है तो कमेंट करके बताइए, मैं डेली बताता हूँ, ठीक है। दो यहाँ पे फ्रेश वाटर लेक तो हैं डल झील और वुलर झील, साथ ही साथ यहाँ पे दो साल्ट वाटर लेक भी है, मतलब नमकीन पानी की झील, उसका नाम है पगांग सो और सो मरोरी, दो जो हैं साल्ट वाटर लेक हैं। उसके नीचे आप देखेंगे तो हिमाचल प्रदेश है, और हिमाचल प्रदेश में क्या है? तो हिमाचल प्रदेश में आइस कैफ़े भारत का पहला बनाया गया था, तो ये आपको याद है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है? तो ये है शिमला में। और हिमाचल प्रदेश के जो आ, क्या कहते हैं उसे, नेशनल पार्क्स हैं उसको हम लोग देख लेते हैं। तो पहला नेशनल पार्क जो हिमाचल प्रदेश में है वो है पिन वैली। प्लीज़ पेन और कॉपी लेके बैठे हैं और उसे नोट करते चलें। दूसरा है इंदर किला, इंदर किला। तो तीसरा है खीर गंगा, ठीक है, और चौथा ग्रेट हिमालय, पांचवा है सिंबल बारा। तो अगर आपने हमारी नेशनल पार्क की वीडियो देखी होगी तो मैंने उसमें ट्रिक भी बताया था कि हिमालय का खीर किला पिन वैली का सिंबल है, ये ट्रिक है वहाँ पे। तो ऐसे ट्रिक सारे नेशनल पार्क के लिए बनाए गए हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो प्लीज़ नेशनल पार्क वाली वीडियो वो ज़रूर देखें, उसका लिंक मैं शेयर कर दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये पंजाब रहा, पंजाब से भारत और पाकिस्तान की बाउंड्री लगती है, ठीक है। रावी नदी, ब्यास नदी, ये सब पंजाब को जोड़ती है। तो पंजाब के नीचे है राजस्थान और राजस्थान में ही इंदिरा गांधी कनाल स्थित है। तो ये सारे फैक्ट्स आप लोग याद रखोगे। उत्तराखंड में जो नेशनल पार्क है उसका क्या नाम है, तो कॉर्बेट नेशनल पार्क, देखिए आपको यहाँ दिख भी रहा है। हरियाणा में हरियाणा का काला सुल्तान, मैंने बताया था कालेसर नेशनल पार्क और सुल्तानपुर नेशनल पार्क, दो जो है नेशनल पार्क ये हरियाणा में स्थित है। तो ये सारे फैक्ट्स आप लोग जरूर याद रखिएगा। पंजाब की जो क्लासिकल डांस की अगर बात करें तो पंजाब में भांगड़ा डांस, गिद्दा डांस ये फेमस है और ये आपके एग्जाम में पूछा भी गया है। क्लासिकल डांस कुछ और भी देख लेते हैं। जम्मू कश्मीर का क्लासिकल डांस और वहाँ के फेमस जो डांस है उसका नाम है रॉफ, ठीक है। और नेक्स्ट फैक्ट है कुचिपुड़ी कहाँ का क्लासिकल डांस है, तो ये है आंध्र प्रदेश का। कथकली कहाँ का है, केरला का। मोहिनीअट्टम भी केरला का। कथक कहाँ है, तो उत्तर प्रदेश का, जरूर याद रखिए आप लोग। और, और भी तमिलनाडु का भरतनाट्यम है, तो ये पूछा जाता है आपके एग्जाम में, तो इसे ज़रूर ध्यान रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें दोस्तों। नेक्स्ट है where will be organise international yoga day, हो गया, इससे रिलेटेड सारे फैक्ट्स भी हम लोग देख लिए। सह्याद्री मेघा किस फसल की किस्म है जिसे हाल ही में विकसित किया गया? सह्याद्री मेघा जो है किस फसल की किस्म है, तो ये धान की किस्म है जिसे अभी पेस्ट रेसिस्टेंस के तौर पे बनाया गया है, ठीक है। तो ये जरूर याद रखिए क्योंकि ये न्यूली रिसर्च्ड और न्यूज़ में चल रहा है। सह्याद्री मेघा, सह्याद्री पर्वत कहाँ है? महाराष्ट्र का जो वेस्टर्न घाट है उसे सह्याद्री पर्वत के नाम से जानते हैं। दोस्तों आज मैं एक इंडिया पे फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन लाने की सोच रहा हूँ। सारे क्वेश्चंस उसमें फैक्ट्स रहेंगे एक जगह कंपाइल्ड, जो कि आपके एग्जाम में पूछ दिए जाते हैं। जैसे इंडिया का दक्षिणतम बिंदु, प्राचीनतम बिंदु, पूर्वोत्तम बिंदु कौन है, इंडिया का सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी किस राज्य में है, इंडिया में क्या-क्या है, इस तरीके से रिलेटेड। तो क्या वो मुझे लाना चाहिए, आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। 11 मार्च से किस बैंक ने न्यूनतम बैलेंस रखने की बाध्यता समाप्त कर दी है? तो ये बाध्यता समाप्त की है एसबीआई ने, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। एस एस बैंक को पता ही है, एस बैंक जो है एक तरीके से बहुत बुरा हाल है इसका। इसका जो हेड थे राणा कपूर, उनको अरेस्ट कर लिया गया है।
और इसको कंसोर्टियम देने का सुविधा जो है एसबीआई ने ही किया है। और आरबीआई, आरबीआई की स्थापना 1935 में हुई थी और इसका नेशनलाइजेशन उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। शक्तिकांत दास जो है आरबीआई के अभी प्रेजेंट GIVERNOR हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एसबीआई की स्थापना कब हुई थी ये जरूर याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है क्योंकि लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर बैंक है। इसकी स्थापना हुई थी 1955 में और रजनीश कुमार इसके चीफ हैं। नेक्स्ट जो फैक्ट है वो है कोविड एक्शन प्लेटफॉर्म किस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बनाया गया है। तो option A World Economic Forum, IMF, World Bank, ADB. तो ये बनाया गया है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा कोविड एक्शन प्लेटफॉर्म। इसे जरूर याद रखिए, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा हेल्प करने के लिए जो भी कोविड नाइन्टीन या फिर जो भी कोरोना वायरस इफेक्टेड कंट्रीज हैं उनके लिए। इसका हेडक्वार्टर है दावोस स्विट्जरलैंड में। आईएमएफ का हेडक्वार्टर और वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। आईएमएफ की जो हेड है उनका नाम है क्रिस्टीना लेगार्ड और वर्ल्ड बैंक के जो हेड हैं तेरहवें प्रेसिडेंट बने हैं डेविड मलपास। तो ये दोनों याद रखिएगा। एडीबी, एडीबी के हेड कौन है? मसात्सुगु असाकावा, जापानीज हैं ये। और एडीबी का हेडक्वार्टर कहाँ है? एशियन डेवलपमेंट का फिलीपींस मनीला में। और फिलीपींस का ही एक रेमन मैग्सेसे फर्स्ट प्रेसिडेंट थे जिन्हें के नाम पे अवार्ड दिया गया था, रेमन मैग्सेसे अवार्ड। तो ये सब आप फैक्ट्स अगर याद रखते हो तो आपके क्वेश्चन नहीं छूटेंगे कहीं से भी। टेक्नोलॉजी इनोवेटर इनोवेशन सेंटर किस आईआईटी ने प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र या फिर टेक्नोलॉजी इनोवेशन सेंटर की स्थापना करेगी? तो option A IIT Mandi Kharagpur, Kanpur, IIT BHU. तो ये जो है आईआईटी मंडी के द्वारा स्थापित किया जाएगा। Please note it down, IIT Mandi के द्वारा इसे स्थापित किया जाएगा। और इस तरीके से आज का CURRENT AFFAIRS समाप्त होता है। Thank you so much for watching. आप इसकी PDF हमारे टेलीग्राम या व्हाट्सअप किसी भी ग्रुप से ले सकते हो। Thank you so much.